बच्चों, आज मैं आपको ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो हिंदी शॉर्ट जगत के अंदर नियम चल रहे हैं, उन नियमों से भी अलग नियम जो मैंने बनाए हैं, उसको अगर आप फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी स्पीड में बहुत ही इजाफा होगा। हम देखा कि पर शब्द एक ऐसा है जो पर आने पर पर जोड़ते हैं, पर अब आपको पर जोड़ने की ज़रूरत हो वहीं जोड़ने की ज़रूरत है, बाकी कहीं भी जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। उसको हम डबल कर देंगे, उससे आपका काम चल जाएगा। उदाहरण के लिए देखो पहले, जैसे आया केंद्र, तो केंद्र को हम डबल कर दिया, ये केंद्र। अपनी लाइन से डबल करते हैं तो इसमें दर तर डर सब नहीं होता, ये केंद्र। अब आया केंद्र पर, तो नया नियम जो मैंने बनाया है इसमें, इस केंद्र को और अपनी साइज से बढ़ा दें। मतलब ये आप ही को ध्यान रखना है कि मैंने इस साइज को बढ़ाया है, ये केंद्र, और इससे भी बड़ा कर देंगे तो केंद्र पर पढ़ना आएगा। अब जैसे आया, जैसे उदाहरण के लिए परीक्षा केंद्र, ये परीक्षा, ये केंद्र बना दिया मैंने, ठीक है। अब आपको आया परीक्षा केंद्र पर, तो अलग से पर बनाने की ज़रूरत नहीं, यहीं से परीक्षा और इसकी साइज और बढ़ा दे थोड़ी सी, ये परीक्षा केंद्र पर, तो आपकी ये बचत होगी कि आपको पर बनाने की अलग से ज़रूरत नहीं। जैसे आया निजी केंद्र, ये निजी, ये केंद्र। अब आया निजी केंद्र पर, तो इसको केंद्र को उसकी साइज से और थोड़ा सा बढ़ा दें, पर आप ही को ध्यान रखना है कि मैंने इसको बढ़ाया। वैसे ही प्रशिक्षण केंद्र, प्रशिक्षण केंद्र, ये क्षणों को लगाया ये यहाँ पर प्रशिक्षण और ये केंद्र। <clears throat> अब आया प्रशिक्षण केंद्र पर, ये प्रशिक्षण केंद्र पर, इसकी साइज से आपने इसको बड़ा कर दिया, प्रशिक्षण केंद्र। व्यावसायिक केंद्र, ये व्यावसायिक केंद्र, अगर आया व्यावसायिक केंद्र पर तो इसको आप और बड़ा कर देंगे तो व्यावसायिक केंद्र पर। ये आउटलाइन नए तरीके से मैंने इसमें लॉन्च करी है, जो मेरी आने वाली किताबों में मिलेगी, और किताबों में थोड़ा-थोड़ा इसका अंश मिलता है, लेकिन अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत ही बढ़िया से बढ़िया आउटलाइन बना सकते हैं। मैं जो भी आउटलाइन बता रहा हूँ ये एक मास्टरपीस आउटलाइन है, इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी रिपोर्टर के बच्चे हैं उन लोगों के लिए तो बहुत बेस्ट है। उसी तरीके से देखें स्तर, हमारे पास ये स्तर का चाप है इस तरीके से, ये एस टी आर का, तो हम जैसे किसी शब्द में लगाते हैं स्तर, जैसे आया केंद्र, ये केंद्र और स्तर, तो ये एस टी आर लूप लगाया हमने, केंद्र स्तर। अब हमको ये केंद्र स्तर पर करना है, तो पहले हमारे पास क्या लूप थे, एक तो छोटा लूप स्तर का चाप, बड़ा लूप स्तर का चाप, और इसी लूप को और अगर बड़ा कर देंगे तो इससे हमको पर पढ़ना आएगा, इसकी डायरेक्शन थोड़ी और बढ़ाना पड़ेगी। जैसे आया केंद्र स्तर, अब आपको करना है केंद्र स्तर पर, तो इसको केंद्र स्तर को, इस साइज को स्तर को और बढ़ा दें, तो इससे पर अलग से बनाने की ज़रूरत नहीं और इससे पर पढ़ने में जाएगा। इस लूप को बढ़ाना है, केंद्र को नहीं बढ़ाना, केंद्र को तो वही रखना है। जैसे सभी स्तर, ये सभी ये स्तर। अब आ गया सभी स्तरों पर, तो सभी करके स्तरों को इसको बड़ा कर दें और ये सभी स्तरों पर अपना स्तर, ये अपना और ये स्तर, अपने स्तर पर, तो इसको और बड़ा कर दें अपने स्तर पर। बहुत ही बढ़िया आउटलाइन है, इससे आपको पर पढ़ना आएगा। अब आपने ये देखा यहाँ तीन तरीके के चाप हो गए, छोटा चाप, बड़ा चाप और तीसरा उससे भी बड़ा चाप। ये किसी भी किताब में आपको नहीं मिलेगा, ये नए सिरे से मैंने इसको एडप्ट करा है और स्पीड भी बहुत बढ़ रही है इससे। उसी तरह से देखिए सेंटर, सेंटर में हम किसी चीज़ को बड़ा करते हैं तो ये सेंटर हो जाता है। अगर अगर हम इसी को और उसकी साइज़ से बढ़ा देंगे तो ये सेंटर पर हो जाएगा। ये ध्यान रखना है, इसमें हमने टर डर लगाया है। अब सिर्फ पर के लिए हमने इस इस सेंटर को और बड़ा करा है, जैसे कोरोना सेंटर, ये कोरोना सेंटर। अब आ गया कोरोना सेंटर पर, कोरोना सेंटर पर इस साइज से इस साइज को थोड़ा सा बढ़ाना है और आप ही को ध्यान रखना है कि मैंने इसको बढ़ाया है। अगर आप इसको ध्यान रखेंगे तो निश्चित रूप से आप इसको बढ़िया से बढ़िया चीज़ बना पाएंगे। उसी तरीके से कोविड सेंटर, कोविड सेंटर, अब आ गया कोविड सेंटर पर, कोविड सेंटर को और बड़ा कर दें, कोविड सेंटर पर। एयरलाइन सेक्टर, लाइन को टच करके एयरलाइन सेक्टर, एयरलाइन सेक्टर पर, एयरलाइन सेक्टर को और बड़ा कर दें, पर निकल जाएगा। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी यहाँ का बड़ा गोला, हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी कम का बिंदी लगाएं, हेल्थ सेंटर। अब आ गया कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पर, तो आप इसको कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पर और बड़ा कर दें। ये जैसे बड़ा करेंगे <clears throat> पर निकल जाएगा। उसी तरीके से आप देखें वाला वाले पर, ये हमारा वाला व के अंदर ला, अगर इसको हम बड़ा कर देंगे तो पर निकल जाएगा। जैसे आया आने वाला, आने वाला, आने वालों पर, आने वालों पर, जाने वाले, जाने वाले, जाने वालों पर, जाने वालों पर, खाने वाले, खाने वाले, खाने वालों पर। जैसे इसको बड़ा करेंगे अपनी साइज से पर निकल जाएगा। अब ये जो आउटलाइन बता रहा हूँ, जो अभी मैं डिटेल्स नहीं हुआ उसके अंदर ये शब्द आ रहे हैं, उसके आउटलाइन बता रहा हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा जा ज दोनों को आधा कर दें। पिछले दो साल में, पिछले का सब चिन्ह, पिछले दो साल में।
एक ज़माने में, एक ज़माने में एहसान कर रहे, एहसान कर रहे हैं। हो सकता है, हो सकता है। बचत कर रहा है, ब चौक वादा करें, कर रहा डबल कर दें। एक बार में, एक बार में। <clears throat> सारा रुपया, यहीं से सारा और यहीं से रुपया। हो रही है, वो को डबल कर दें, हो रही है। कार्यक्रम चल रहा है, कार्यक्रम डबल करें, चल रहा है, कार्यक्रम चल रहा है। अगले साल से, अगले साल से, सारे देश में, सारे देश में लागू हो जाएगा, लागू हो जाएगा। अच्छी तरह से, अच्छी तरह से। ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास पर आए तो ये विकास को डबल कर दें और वो लगा दें ग्रामीण विकास पर। ग्रामीण जनता, ग्रामीण और जना हाफ कर दें, ग्रामीण जनता। वृहद कार्यक्रम, वृहद कार्यक्रम, पंचवर्षीय योजना। तो बच्चों ये मैंने आउटलाइन अभी जो डिटेशन हुआ उसके अंदर की आउटलाइन है। अब आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लें। परीक्षा केंद्र, परीक्षा केंद्र पर निजी केंद्र, निजी केंद्र पर प्रशिक्षण केंद्र, प्रशिक्षण केंद्र पर व्यवसायिक केंद्र, व्यवसायिक केंद्र पर केंद्र स्तर, केंद्र स्तर पर सभी स्तर, सभी स्तरों पर अपना स्तर, अपने स्तर पर ज़्यादा से ज़्यादा पिछले दो साल में एक ज़माने में एहसान कर रहा है, हो सकता है बचत कर रहा है, एक बार में सारा रुपया हो रही है। कोरोना सेंटर, कोरोना सेंटर पर कोविड सेंटर, कोविड सेंटर पर एयरलाइन सेक्टर, एयरलाइन सेक्टर पर community health centre, community health centre पर आने वाले, आने वालों पर जाने वाले, जाने वालों पर खाने वाले, खाने वालों पर कार्यक्रम चल रहा है, चल रहा था। <clears throat> अगले साल से सारे देश में लागू हो जाएगा अच्छी तरह से। ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास पर ग्रामीण जनता, वृहद कार्यक्रम, पंचवर्षीय योजना। अब बच्चों इसका मैं डिक्टेशन दे रहा हूँ आपको, इसको आपको लिखना है।
सौ की स्पीड से लिखें आप। Yes, start. आत्मनिर्भरता के क्षेत्र में और सरप्लस बनाने के क्षेत्र में जो भारत को स्थान आज प्राप्त है, वह बहुत कम देशों को है, एक दो को छोड़कर। इसलिए हमें उस होड़ में जाना है, हमारे किसानों का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करना है। पिछले दो साल में आपने देखा होगा किसानों को जो कीमतें हमने दी है, जैसे इस साल पचपन रुपये का इजाफा हुआ है प्रति क्विंटल गेहूँ की <clears throat> कीमत में, चने की कीमत में सौ का हुआ है। आपने कभी सुना है, कभी किसी किसान भाई ने सुना है कि इस तरह की <clears throat> बढ़ोतरी हुई? एक ज़माने में एक एक दो दो रुपए के लाले पड़ते थे। आज हम इसलिए दे रहे हैं कि किसान का खर्चा भी बढ़ गया है। यह कोई दान नहीं दे रहे हैं, एहसान नहीं कर रहे हैं, वे ही हम पर एहसान कर रहे हैं, हम ही उनके साथ सहयोग कर रहे हैं। इसलिए वाजिब हिसाब करके वाजिब कीमत देने में हमें कोई संकोच नहीं करना चाहिए। हमें <clears throat> बाहर से यह सब अनाज मंगाना पड़े तब पता चलेगा कि क्या हमारा नुकसान हो सकता है, कितना खर्चा हो सकता है और किसान हमारी कितनी बचत कर रहा है। फिर एक बार मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। एक और कार्यक्रम की है कृषि के क्षेत्र में फसल बीमा बीमों का। यह कार्यक्रम चल रहा था, लेकिन उसमें कई नुक्स थे। यह सोचा गया कि <clears throat> एक स्कीम हम तैयार करें जो अगले साल से लागू चालू होगी। हमारे किसान इसमें शामिल होंगे, सारी फसलें शामिल होंगी और हर एक राज्य में <coughs> एक एक <coughs> ज़िले को हम पायलट की शक्ल में विकसित करेंगे और इस कार्यक्रम को लागू करेंगे। यह कार्यक्रम सारे देश में जब लागू हो जाएगा तो किसान को किसी प्रकार की फ़िक्र ही नहीं रहेगी कि उसकी फसलों का <coughs> क्या होगा, <coughs> बारिश से क्या होगा, ओले बरसेंगे क्या होगा, सूखा पड़ेगा क्या होगा। इस फ़िक्र में किसान को परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी। <clears throat> अगर यह बीमे का कार्यक्रम अच्छी तरह से चल पड़ा। अब मैं ग्रामीण किसान के संदर्भ में एक दो बातें आपसे कहना चाहूँगा।
<clears throat> ग्रामीण विकास पर तीस हज़ार करोड़ रुपए रोजाना योजना में लगाने की बात आपने सुन ली है और यह सारा रुपया कई ऐसे कार्यक्रमों में जा रहा है जो ग्रामीण जनता को सीधे सीधे फ़ायदा देते हैं। <clears throat> आपको याद होगा, पिछले साल मैंने एक कार्यक्रम की घोषणा की थी। हमारे गाँवों में कई कारीगर हैं, लेकिन उनके जो औज़ार हैं बहुत पुराने हैं, पता नहीं सौ साल पुराने, दो सौ साल पुराने, उन्हीं औज़ार से वे काम करते हैं। <clears throat> उनकी उत्पादकता बहुत सीमित होती है। हमने कहा था कि भारत के सारे ग्रामीण कारीगरों को आधुनिक औज़ार देंगे। नए औज़ार देने का एक बृहत कार्यक्रम हम उठाएँगे। मुझे यह कहते हुए खुशी हो रही है कि पिछले साल हमने बासठ ज़िले और इस साल सौ ज़िले और लिए हैं और पंचवर्षीय योजना की समाप्ति तक हम सारे भारत में इस प्रोग्राम को लागू करेंगे। इसका बहुत अच्छा फ़ायदा हुआ है। एक लाख से ज़्यादा अभी तक कारीगर इससे फ़ायदा उठा चुके हैं, उनकी उत्पादकता बढ़ी है। तो बच्चों, ये मैंने आपको डिक्टेशन दिया। अब आप इसकी पूरा स्क्रीनशॉट भी ले लें, आउटलाइन का भी ले लें। अगर बच्चों आपको ये आउटलाइन पसंद आती है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पास लेटेस्ट लेटेस्ट जो भी मैं डालूँगा, नई नई चीज़ आपके पास शीघ्र पहुँचेगी। धन्यवाद।